नमस्कार दोस्तों, paras defence question and answer श्रृंखला में एक और वीडियो में आप सभी का दिल से स्वागत है। इस वीडियो का थंबनेल तो आपने देख ही लिया होगा। paras डिफेंस के बारे में मेरे सब्सक्राइबर द्वारा मुझे किए गए सवाल का हर एक क्वेश्चन का मैं इसी क्वेश्चन और आंसर श्रृंखला में आंसर देता हूँ। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए मैं जो बोलता हूँ वही होता है, क्योंकि 12 साल का एक्सपीरियंस है मैं बता रहा हूँ। और paras जब से लिस्ट हुआ है तब से लेके आज तक मैंने जो बोला है वही हुआ है। तो यदि आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए मेरी चैनल को एक बार सब्सक्राइब अवश्य कर देना। अब बात करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के बारे में, जो है paras का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट कौन सा है। दो दिन पहले के एक न्यूज़पेपर के आर्टिकल में दोस्तों एक इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन छपी थी। आने वाले दो सालों में दोस्तों इंडियन गवर्नमेंट डिफेंस फैक्टर की मैन्युफैक्चरिंग को सपोर्ट करने वाले हैं और इस न्यूज़ का सबसे बड़ा बेनिफिट paras डिफेंस कंपनी को होगा, क्योंकि इंडिया की इकलौती कंपनी है जो डिफेंस फैक्टर की मैन्युफैक्चरिंग के साथ स्पेस टेक्नोलॉजी में डीआरडीओ और इसरो के साथ मिलकर काम करती है। तो paras का सबसे बड़ा प्रोजेक्ट आने वाले वक्त में मेक इन इंडिया के तहत दोस्तों मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ाना है और जितनी मैन्युफैक्चरिंग बढ़ेगी उतना ही paras कंपनी को प्रॉफिट होगा और इस प्रॉफिट के साथ जुड़ा है paras स्टॉक का प्रॉफिट, जो हमारे जैसे कई शेयर होल्डर्स को मिलने वाला है। अब बात करते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन के बारे में, paras का स्पेस में क्या मेजर सपोर्ट है। स्पेस में दोस्तों इंडिया की सबसे बड़ी इंस्टीट्यूट यानी कि इसरो का यदि कोई सबसे बड़ा पार्टनर है तो वो है paras defence. इसरो के हर एक प्रोजेक्ट में मैन्युफैक्चरिंग का सपोर्ट paras डिफेंस का ही है। हिसाब से देखा जाए तो paras का स्पेस में इसरो के साथ दोस्तों मेजर सपोर्ट बनता है। उस मेजर सपोर्ट को देखते हुए दोस्तों paras आने वाले वक्त में आसमान छू जाएगा। और अब बात करते हैं हमारे तीसरे और फाइनल क्वेश्चन के बारे में, भविष्य में paras का स्टॉक कहाँ तक जाएगा? आने वाले पाँच साल के बाद, दस साल के बाद या तीस साल के बाद दोस्तों paras कहाँ पे होगा, इस पर हम बात करेंगे। फाइव इयर्स के बाद दोस्तों paras फोर थाउजेंड के लेवल को बीट कर ही सकता है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। और फोर थाउजेंड के लेवल को पार करके दोस्तों paras स्प्लिट भी हो सकता है।
और आने वाले 10 सालों के बाद दोस्तों paras मिनिमम 7000 के लेवल को बीट कर सकता है। इंडियन स्टॉक मार्केट का पिछला वन ईयर काफ़ी ही इंटरेस्टिंग रहा है और ऐसा ही चलता रहा तो आने वाले 20 या 30 साल के बाद दोस्तों paras 10,000 के लेवल को पार कर ही जाएगा। एक मैथमेटिक्स आज मैं आपको समझाना चाहता हूँ। यदि आप 30 साल के हो और आपके बच्चे की उम्र अभी दो या तीन साल की है तो आप अपने बच्चे के शादी के लिए paras defence में अभी से फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट कर दीजिए। अभी के हिसाब से एक बार paras में फिफ्टी थाउजेंड का इन्वेस्टमेंट करने से आने वाले 20 साल के बाद आपके बच्चे के शादी का पूरा खर्चा paras defence से ही आपको मिलने वाला है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करके सब्सक्राइब अवश्य कर देना। Thank you so much.